Hi everyone, good morning. आज हम O 3+ facial के बारे में बात करेंगे, कैसे O3+ facial हम करते हैं। तो देखिए, इसको हम कट किए और ये 10 स्टेप का facial है। तो स्टेप बाय स्टेप हम कैसे करेंगे ये इसमें भी बताया गया है। अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आप इसको देखकर कर सकते हैं। ये काफ़ी बजट का facial है, ये नॉर्मल facial से हटकर है, काफ़ी अलग है। तो ये 4 पाउच में दिया गया है। इसका पैकेज काफ़ी खूबसूरत है। तो इसमें देख सकते हैं ये शादी के सीज़न में काफ़ी चलता है। तो हम आज 2 facial किए हैं O3+ का ही। तो फर्स्ट का तो हम कर लिए हैं, ये सेकंड है। ये 3 पैक है, वो फेस पैक पे जाएगा। 3 पाउच में पैक है, तो एक लिक्विड होगा उसमें, एक पाउडर, वो मिक्स करके हम पैक अप्लाई करेंगे। ये देखिए, काफ़ी खूबसूरत इसका पैकेज दिया गया है। 3 टॉनिक है इस पे और 4 ये कैप वाला जो दिखाई दे रहा है, ये मसाज क्रीम, डिटेन पैक, ये सब है। इसमें एक सीरम है और 2 टॉनिक है। तो फेस सीरम कब हमको करना है ये लिफाफे के ऊपर आपको स्टेप बताया गया है और फेस टॉनिक कब करना है वो भी बताया गया है। तो इसमें आपको ज़रा सा भी पानी का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये काफ़ी मॉइस्चराइजिंग क्रीम है। तो अब हम इसको मिलाकर साइड कर लेंगे। फर्स्ट स्टेप में क्या है, सेकंड स्टेप में क्या है, ये सब हम अच्छे से चेक कर लेंगे ताकि जब हम काम स्टार्ट करें तो हमको कठिनाई ना हो। साथ में कुछ लड़कियां काम सीख रही है, उसको भी अच्छे से समझ में आ जाता है।
तो कब हमको टॉनिक से करना है काम, कब हमको फेस पे सीरम लगाना है, कब हमको मसाज क्रीम लगाना है, सारा डिटेल इस पे दिया हुआ है। तो आप अगर फर्स्ट बार करेंगे तो इसके लिफाफे के पीछे आपका सारा स्टेप के बारे में बताया गया है, कितना टाइम करना है, कितना टाइम कौन सा स्टेप देना है, ये सब इस पे लिफाफे पे बताया गया है। आप इसको रीचेक कर लें एक बार, उसके बाद ही facial स्टार्ट करें। ये जो हम लोटस, डायमंड, शहनाज, गोल्ड ये सब जो करते हैं सबसे अलग है ये। ये फेस रिपेयर करता है। अगर ये facial मंथ में एक बार लेकर लगातार दो तीन मंथ आप करवाते हैं तो आपका फेस में जो गड्ढा होता है, फुंसी होते हैं, पिगमेंटेशन जो भी है, सारे ये रिमूव कर देगा। साथ साथ ये दाग धब्बे को भी रिमूव करता है। तो हर facial में लास्ट में मास्क होता है, इसका बीच में मास्क है, लास्ट में मसाज क्रीम है। तो 10 स्टेप का facial अगर आप कर रहे हैं तो इसका आप पहले से ही रीचेक कर लें। facial भी करते समय आपको ये भी लगता है कि हम facial कर रहे हैं, रिजल्ट कैसा आएगा, तो स्टेप बाय स्टेप अगर facial कर रहे हैं, जिस प्रकार से इस पे बताया गया है उस प्रकार से इस पे फॉलो करेंगे तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा आएगा और क्लाइंट खुश होकर जाएंगे। तो लगभग देखिए हम सारे को चेक कर लिए हैं। जितना ये दिखने में आसानी लगता है उतना ये करने में आसानी नहीं है, बट आप थोड़ा सा भी ध्यान देंगे तो हो जाएगा। पूरा facial का तो वीडियो हम शूट नहीं कर पाए। तो देखिए हम दो facial जो किए हैं दोनों का अलग था। ये कलर से भी पता चल रहा है कि ये दो facial किट है। बहुत जल्द ही इसका हम फुल facial वीडियो लेकर आएंगे। कुछ भीड़ के कारण हम पूरा पेस्ट facial का वीडियो नहीं बना पाए, क्योंकि अभी लगन का टाइम है।
इसके वजह से हम वीडियो शूट नहीं कर पाए पूरा। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब करने से हम कभी भी वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा ताकि आप वीडियो देख पाएँ। तो देखिए जिस तरह से पैक इसमें निकला है, जब हम लिक्विड के साथ पाउडर मिक्स करके पैक अप्लाई किए थे तो वो बहुत अच्छे से पैक निकल गया। सारा कुछ इस पर बताया हुआ रहता है। आप अगर फर्स्ट बार कर रहे हैं तो इस पर आप चेक करके ही करें, कोई कठिनाई नहीं आएगी, घबराने वाली कोई बात नहीं है, आप अच्छे से कर लेंगे। अगर फर्स्ट बार वीडियो देखने में नहीं समझ में आता है तो आप दो बार तीन बार देख सकते हैं और इसको अच्छे से समझ के ही करें। रबड़ मास्क दो facial था तो दोनों का ही अलग अलग कलर है। रेडियंस और ब्राइटनिंग facial में यही अंतर होता है। आप देख सकते हैं bridal facial किट ये शादी के सीज़न में लोग करवाते हैं। ये काफ़ी अच्छा होता है, फेस पे काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है इसका, फेस रिपेयर भी करता है। आपको अगर करवाना है तो आप भी आकर करवा सकते हैं। कभी भी आप facial किट लेते हैं तो आप उस पर डेट ज़रूर चेक कर लें। कुछ इस प्रकार इस पे बताया गया है और दिखाया भी गया है। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर।